हेलो फ्रेंट्स इंग्लिश फैक्ट्स में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम जानेंगे पॉम्रेनियन डॉग ब्रीड के वारे में कुछ फैक्ट्स पॉम्रेनियन बहुत अच्छे वॉच डॉग होते हैं अगर कोई आपके घर में इंट्यूडर यानी चोर घुश जाता है तो यह डॉग भोगते हैं ताकि ओनर नोटिस करें पॉम्रेनियन बिना बात नहीं भोगते एक हेल्दी और अच्छी तरह देख भाल किये गए पॉम्रेनियन की एवरेज लाइफ स्पैन 12 से 16 साल तक की होती है पॉम्रेनियन का रेगुलर ग्रूमिंग और वेट चेक अप बहुत जरूरी होता है पॉम्रेनियन को उनके छोटे साइज के लिए जाना जाता है जिससे की आप इन डॉक्स को अपने साथ ट्रैवल भी करा सकते हैं पॉम्रेनियन को खेलना बहुत अच्छा लगता है और इन्हें आपकी अटेंशन की सक्त जरूरत होती है पॉम्रेनियन अलग-अलग साइज और कोलर्स में होते है जैसे की सेबल, रेड, ओरिंज, क्रीम, ब्राउन और ब्लैक, टैन और वाइट, गुल्फ सेबल, चॉकलेट, ब्रेंडल, माले, ब्ल्यू, पॉम्रेनियन और सबसे ज़्यादा रियर, लविंडर पॉम्रेनियन डॉक्स के पास डबल ठिक कोट होता है और इनकी ग्रूमिंग ज़्यादा मुश्किल नहीं होती पॉम्रेनियन का अंडर कोट साल में दो बार जड़ता है, इनका रेगुलर मेंटेनियन्स बहुत जरूरी होता है पॉमरेनियन डॉक्स को बहुत नामों से जाना जाता है जैसे कि पॉमी, पॉम पॉम, पॉम, दी टैडी बीर डॉक और दी फॉक्स डॉक आपको शायद पता नहों लेकिन टाइटैनिक पे नौ डॉक्स थे जिसके अंदर से सिर्फ दो डॉक्स को बचाया गया जिन में से एक पॉमरेनियन और दूसरा पैंक नीज था ऐसा कहा जाता है कि मार्गरेट हेस जो की लाइफ बोट नमबर सेवन से बची थी वो अपने पॉमरेनियन को अपने साथ लेके गई थी पॉमरेनियन डॉक बीड की लाइफ स्पैन 12 से 16 साल के दीच में होती है इनका ओरिजिन जर्मनी और पॉलेंड में था तो इसी के साथ हमारा आज का एपिसोड पॉमरेनियन डॉक बीड के उपर खतम होता है अगर आपको किसी और डॉक बीड के उपर जाना है तो प्लीज कमेंट करें लाइक करना ना भूले और शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें धन्यवाद